हेलो दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने आपको दिखाया था कि आप यूजी या पीजी कोर्सेज के लिए ई प्रवेश पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं। इस वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं कि आप चॉइस फिलिंग कैसे कर सकते हैं रजिस्ट्रेशन के बाद। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लीजिए। सबसे पहले आपको ई प्रवेश की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। यहाँ पर आपको मिलेगा option choice filling for register candidate. इस लिंक पर आपको क्लिक करना है चॉइस फिलिंग करने के लिए। यहाँ पर आपको इस प्रकार से इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर आपको स्टूडेंट का application ID, date of birth और आपको एक पासवर्ड एंटर करना होगा जो आपको रजिस्ट्रेशन के टाइम मिला था। पासवर्ड एंटर करने के बाद आपको स्क्रीन पर कैप्चा कोड शो करेगा। फिल करने के बाद आपको व्यू डिटेल्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद थोड़ा सा वेट करेंगे यहाँ पर और आपके सामने स्टूडेंट की डिटेल्स जो है ओपन होकर आ जाएगी। इसके बाद आप जो भी कॉलेज चॉइस करना चाहते हैं तो यहाँ पर कॉलेज कोड एंटर करेंगे और जो भी आपको कोर्स यहाँ पर चॉइस करना है कोर्स कोड यहाँ पर टाइप करेंगे। दोनों यहाँ पर कोड टाइप करने के बाद आपको ऐड प्रेफरेंसेस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपसे कहा जा रहा है कि आपको माइनॉरिटी का स्टेटस सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पर हम थोड़ा सा स्क्रॉल करके यहाँ पर माइनॉरिटी स्टेटस को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर हम नहीं कर देते हैं, अगर आप माइनॉरिटी में आते हैं तो आप यस करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए हमारा कोड आ चुका है। अब यहाँ पर हम ऐड प्रेफरेंस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए हमारा कोर्स आ चुका है बीए और यहाँ पर कॉलेज का नाम भी आ चुका है। इसके बाद आपको यहाँ पर लॉक चॉइस फिलिंग पर क्लिक करना है और जैसे ही आप लॉक करेंगे यहाँ से चॉइस फिलिंग को तो आपको इस प्रकार से एक प्रिंट मिल जाएगा चॉइस फिलिंग लॉक्ड का। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे लास्ट में प्रिंट करने के लिए और आपकी स्क्रीन पर इस प्रकार से एक प्रिंट आउट शो आ जाएगा। तो आपको इस प्रकार से चॉइस फिलिंग करना है।